एक बूंद सहसा उछली अज्ञेय। एक बूंद सहसा उछली पाठ के आधार पर लेखक की यात्रा का उद्देश्य। अज्ञेय जी का पूरा नाम है सच्चिदानंद हीरानंद वात्स्यायन। अज्ञेय जी हिंदी साहित्य में प्रयोगधर्मी साहित्यकार के रूप में पहचाने जाते हैं। कविता, कहानी, उपन्यास, निबंध, यात्रावर्णन आदि विधाओं में उन्होंने अपनी कलम चलाई है। शेखर एक जीवनी उनका प्रसिद्ध उपन्यास है। अरे यायावर रहेगा याद, एक बूंद सहसा उछली उनके यात्रा वर्णन है। अज्ञेय घुमक्कड़ वृत्ति के लेखक रहे हैं। उन्होंने देशांतर्गत और देश के बाहर कई यात्राएं की है। एक बूंद सहसा उछली यात्रा वर्णन में अज्ञेय की यूरोप यात्रा का वर्णन है। अज्ञेय जी यूनेस्को द्वारा प्रायोजित यूरोप यात्रा पर गए थे, तब उन्होंने लगभग एक वर्ष तक यूरोप में रहकर Italy, Switzerland, France, Netherland, England, Sweden आदि देशों की यात्रा की थी। इन अलग अलग देशों में उनके अनुभव भी अलग अलग रहे हैं। इस यात्रा वर्णन पर उन्होंने एक बूंद सहसा उछली ग्रंथ की रचना की है। इस यात्रा वर्णन के आरंभ में लेखक ने यात्रा के उद्देश्य के बारे में चर्चा की है। यात्रा करने के कई तरीके होते हैं। लोग अलग उद्देश्य से यात्रा करते हैं। कुछ लोग दो चार दिनों की यात्रा कराते हैं और कुछ न कुछ लिखकर प्रसिद्धि पा लेने का प्रयास करते हैं। नकाशा देखकर, समय और दिन तय कर अनेक लोग यात्रा पर निकलते हैं। ऐसी यात्रा में केवल मशीन की तरह भागना होता है, देखना होता है, जानना नहीं। अज्ञेय की यूरोप यात्रा इस तरह की नहीं थी। कोई समय सारणी न बनाते हुए वे यूरोप में एक साल भर घूमते रहे। क्योंकि अज्ञेय केवल प्रांत देखने यूरोप नहीं आए थे। वे वहाँ के लोग, उनकी संस्कृति, भाषा, परंपराएं, रहन सहन आदि से परिचित होने के लिए गए थे। वहाँ का इतिहास जानने गए थे। वहाँ के साहित्यकारों से, बुद्धिजीवियों से चर्चा करने के उद्देश्य से गए थे। वहाँ की कला का परिचय कराने गए थे। अज्ञेय कहते हैं कि कुछ लोग यात्रा वर्णन में रुपयों पैसों के खर्च के बारे में जानना चाहते हैं। एक बूंद सहसा उछली इस ग्रंथ में ऐसी कोई जानकारी नहीं है। न ही यह ग्रंथ यूरोप की यात्रा करने वालों के लिए मार्गदर्शक पुस्तिका है। यह पुस्तक संवेदनशील पाठकों के लिए है। यदि पाठक संवेदनशील है तो वह दूसरों के विचारों का आदर करेगा, दूसरों की संस्कृति को समझने का प्रयास करेगा।
अतः यह पुस्तक एक दूसरे के विचारों का आदान प्रदान करने के लिए ही लिखी गई है। हमारा जीवन मानवीय मूल्यों पर कसा जाता है। इसलिए लेखक कहते हैं कि मनुष्य में मेरी श्रद्धा है। सभी मानव समाज को अपना मानता हूँ। इस पुस्तक को लिखने के पीछे मेरी भावना मानवता की ही रही है। अज्ञेय जी कहते हैं कि ज्ञान वृद्धि के लिए देशाटन अर्थात यात्रा करना उपयोगी होता है। यात्रा का वर्णन कुछ नया जानने के लिए होना चाहिए, न कि तीर्थ यात्रा के लिए या मात्र कुछ देखने भर के लिए यात्रा होनी चाहिए। यात्रा हमें अनुभव देती है। लेखक ने यूरोप की यात्रा यूनेस्को की सहायता से की है। इसका मतलब यही है कि इस यात्रा का आयोजन सांस्कृतिक, साहित्यिक आदान प्रदान के लिए किया गया था। इस यात्रा में लेखक ने सबसे इटली के रोम शहर में अपने कदम रखे थे। अतः रोम और इटली के कुछ अनुभव एक बूंद सहसा उछली इस पाठ में आए हैं। लेखक कहते हैं कि इटली में स्वच्छ, सुंदर सड़कें देखीं, शिल्पकला के एक बढ़कर एक नमूने देखें। रोम शहर के मध्य में लेखक घूम रहे हैं। वहां जैसे भारत में दिखाई देते हैं, फोटोग्राफरों की भीड़ है। लेखक यह भी देखते हैं कि इटली में जहां तहां फूलों की क्यारियां, बगीचे दिखाई देते हैं। यात्रा के दौरान लेखक इटली के कई शहरों में घूमे। वे लोगों से मिले, उनकी संस्कृति, भाषा जानने का प्रयास किया। इसीलिए लेखक ने वहां के लोगों के विचार, उनकी धारणाएं, काम करने की पद्धतियां आदि का वर्णन इस यात्रा वृतांत में किया है। अज्ञेय जी जब इटली, इंग्लैंड, फ्रांस की गलियों में घूम रहे थे, तब उनका कवि मन भारत को नहीं भूला था। उनका मन वहां के लोग, संस्कृति आदि की भारत के लोग, संस्कृति के साथ तुलना करता रहता है। लेखक ने यात्रा के दौरान निरीक्षण किया है भी मजेदार ढंग से प्रस्तुत पाठ में चित्रित किया है। वे कहते हैं कि इटली के लोग लंच के लिए लंबी छुट्टी लेते हैं। खाना ज़्यादातर खड़े खड़े ही लेते हैं। लंच के बाद वे थोड़ा विश्राम करना पसंद करते हैं। उसके बाद कई घंटों तक काम करते रहते हैं। लेखक का वे निरीक्षण है कि यूरोपीय लोग प्रतिदिन छह सात घंटे तो पैरों पर खड़े रहकर ही बिता देते हैं। बस में खड़े हैं, खाना खाने के लिए खड़े हैं, सिनेमा घरों के बाहर टिकट के लिए कतार में खड़े हैं। लेखक के मन में प्रश्न उठता है कि ऐसा क्यों? यंत्रों ने इतनी सुविधा क्या केवल खड़े रहने के लिए दी है? इस प्रकार लेखक अज्ञेय जी ने एक बूंद सहसा उछली पाठ में अपनी यूरोप यात्रा का उद्देश्य बताया है तथा इटली, रोम आदि शहरों का सौंदर्य भी चित्रित किया है।
प्रश्न दो, एक बूंद सहसा उछली पाठ के आधार पर लेखक की यात्रा की विशेषताएँ स्पष्ट कीजिए। प्रश्न तीन, एक बूंद सहसा उछली पाठ में आए यूरोपीय लोगों की विशेषताओं को स्पष्ट कीजिए।